हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल स्टार में। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों से कमेंट्स आ रहे थे कि गेट के पिलरों पर लाइट कैसे लगाते हैं। तो आज आपको दिखा देते हैं गेट लाइट कैसे लगाते हैं, कैसे सेट करते हैं, सब एक एक करके आपको पूरा दिखाया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो बड़ा ज़रूर है, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपको कुछ समझ में ना आए। वीडियो पूरा देखने के बाद कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय अवश्य देवे। तो आइए दोस्तों, अब आपको दिखाएंगे कि गेट के ऊपर लाइट कैसे लगाई जाती है, यानी गेट लाइट पिलरों पे कैसे सेट करते हैं। बहुत सारे फ्रेंड्सों के ये प्रॉब्लम आ रही थी कि गेट्स के ऊपर कैसे लाइट लगाते हैं। तो ये है पिलर के ऊपर लगाने वाली लाइट। आइए आप देखते हैं, ये है पिलर पर लगने वाली लाइट जो आपको दिख रही है। इसके जैसे आप जैसे भी मार्केट से ख़रीदते हैं तो इसके अलग अलग पार्ट आते हैं और इसको आप गेट के ऊपर कैसे सेट करते हैं, यानी पिलर पर कैसे सेट करते हैं, फाउंडेशन पर कैसे सेट करते हैं, यह तरीका आपको एकदम आराम से आपको समझाया जाएगा। तब तक आप चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों, ये है ऊपर का बॉक्स जो लाइट की सुंदरता भी बनाए रखता है और एलईडी के अंदर पानी भी नहीं आने देता है। यह है इसके अंदर लगने वाली एलईडी। तो दोस्तों, मैंने एलईडी लगा रखी है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप एलईडी ही लगाए। इसमें आप चाहे तो सीएफएल लगा सकते हैं, आप रंगीन बल्ब लगा सकते हैं, आपको जो उचित लगे वो लगा सकते हैं। यह हो गया बल्ब और ये है ऊपर जो लाइट। तो दोस्तों, ये जो एक पार्ट है, इसके अंदर जो आपको दिख रहा है होल्डर लगा हुआ, ये होल्डर लगा हुआ होता है लाइट के बीच में, ताकि इसमें एलईडी लगाई जा सके। और इस होल्डर के ये दो वायर हैं, इनको आप सप्लाई से कनेक्ट कर देते हैं। और ये जो नीचे आपको दिख रहा है ये है फाउंडेशन पार्ट। इसको गेट के पिलरों के ऊपर यानी फाउंडेशन पर कसा जाता है। जो बीच में ये आपको छेद दिख रहा है, ये छेद आपको पता ही होगा किस लिए है। जैसे नीचे से पिलर के अंदर से मान लो, पाइप के अंदर से वायर मान लो या फिर केबल मान लो, जो भी नीचे से सप्लाई का वायर आता है वो इस छेद के अंदर से होते हुए इस फाउंडेशन पार्ट्स में होते हुए लाइट से कनेक्ट होता है।
जो इसके बीच से लगने से उसका फ़ायदा यह है कि ये आराम से सेट हो सके, ताकि इधर उधर हिलने का डर न रहे। और ये जो सप्लाई के दो वायर निकलते हैं नीचे से, उनको आप लाइट के दोनों वायरों से कनेक्ट कर दें। फ्रेंड्स, इन पार्ट्स के अंदर तीन आपको होल दिख रहे हैं। वो होल किस लिए? वो होल है, आप जैसे पिलर के ऊपर ड्रिल के सहायता से तीन छेद कर ले, उसमें गुल्ली लगा के स्क्रू की सहायता से इस पार्ट को आराम से अच्छी तरीके से कसते, तीनों छेद के अंदर स्क्रू कसते। ये स्क्रू इतना आराम से कसे ताकि अगर आपका ये फाउंडेशन पार्ट अगर मजबूत है तो आपको लाइट गिरने का, हवा से इधर उधर होने का, बारिश से गिरने का या फिर आंधी वगैरह से इधर उधर हिलने का डर नहीं रहता है। तो आपको पिलर पर जितना टाइट करना है, आप इस फाउंडेशन पार्ट को ही टाइट करें। तो इन तीन होल की सहायता से आप ड्रिल की सहायता से छेद करके इसमें गोली लगा के फिर स्क्रू की सहायता से इस पार्ट को इतना टाइट कसते और जो सप्लाई का वायर वो बीच से इसके ऊपर निकाल ले। तो आइए दोस्तों, अब आपको हम प्रैक्टिकल के तौर पे गेट के पिलरों पे लाइट लगा के ही दिखाते हैं। ये जो पार्ट आपको पहले दिखाया था, जो है फाउंडेशन पार्ट, इसको क्या है कि नीचे यानी ड्रिल के सहायता से पिलर के फाउंडेशन पर कसा जाता है। और ये जो बीच में आपको वायर दिख रहा है, ये सप्लाई के दो वायर है। इसको आप पाइप की सहायता से ले सकते हैं या फिर आपको पाइप डालने में असुविधा है तो आप इसमें केबल भी डाल सकते हैं, लेकिन केबल अच्छी क्वालिटी की ही डालें, क्योंकि टाइल्स वगैरह लगाते समय अगर आप नॉर्मल क्वालिटी के अगर केबल डाल रहे हैं तो वो फॉल्ट होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो उससे आप अच्छी क्वालिटी की केबल ही डालें। और जहाँ तक हो सके ये जो पार्ट है ये पिलर के एकदम सेंटर में ही लगाए, क्योंकि ये गेट के सुंदरता के लिए जो लाइट लगाते हैं और वो थोड़ा सा इधर उधर लगने से क्या है, गेट बुरा लगने लग जाता है।
तो उसको सेंटर में लगाने से क्या है कि गेट की सुंदरता भी अच्छी रहे और लाइट देखने में भी अच्छी दिखे। तो ड्रिल से होल करके और स्क्रू से इस पार्ट को अच्छे तरीके से कस दे और जो बीच में आपको छेद दिख रहा था, उस छेद के अंदर से ये सप्लाई वायर ऊपर निकाल दे। अब आपको जो लाइट है, इस पार्ट को अच्छी तरीके से कस दिया। अब जो लाइट थी, अब इस लाइट के अंदर दो वायर दिख रहे हैं आपको, दो वायर ये सप्लाई के हो गई। आप लाइट के दोनों वायरों को, सप्लाई के दोनों वायरों को आपस में कनेक्ट कर दो। और कनेक्ट करते समय आप ये चीज़ ध्यान में रखिए कि आपका जो ये लापरवाही है, आप क्या है कभी-कभी हल्का टर्न लगा के छोड़ देते हो और वो जॉइंट है लूज हो जाता है। तो लूज होने से क्या है, कई बार दोनों लाइट एक साथ नहीं जलती है, एक जल जाती है, एक बंद हो जाती है। तो उसका कारण यही है, आपका कनेक्शन लूज है। और दोनों कनेक्शन को टेप लगा दे और जहाँ तक हो सके आप वायर टेप का ही प्रयोग करें। वो अवेलेबल नहीं हो तो आप अन्यथा दूसरी केबल और टेप यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको अच्छे वायर टेप ही अच्छा रहेगा। और टेप को इतनी सावधानी से आप करें कि इसके अंदर बारिश का पानी वगैरह जाने की वो इसमें कमी ना छोड़े, क्योंकि इसमें बारिश का पानी जाने से क्या है कि वो कई बार आप बारिश में स्विच बंद होता है फिर भी ये लाइट चालू रहती है, तो वो उसका अर्थिंग का कारण अच्छी तरीके से टेप नहीं करना या फिर कनेक्शन के ऊपर पानी जाना ही है। तो दोस्तों अब जो आपको तीन स्क्रू दिख रहे थे, इन स्क्रू की सहायता से इसका आधार बनाया जाता है। तो आप चाहे तो उसको ऊपर उठा सकते हैं थोड़ा बहुत, चाहे तो थोड़ा नीचे कर सकते हैं। वो जो फाउंडेशन पार्ट है इसके ऊपर ये लगा के और तीनों स्क्रू से इसका आधार बना सकते हैं आप। और जितना ऊपर दूसरी लाइट को उठा रखा है उतना ही ऊपर इसको उठाए, जितना वो नीचे है तो उसको नीचा कर दे, दोनों को बराबर ही ऊपर नीचे किए जाए। फिर इसके अंदर जो एलईडी लगा दे और ये ऊपर का पार्ट है, इससे कि लाइट की सुंदरता भी दिखती है और इस लाइट के अंदर पानी भी नहीं जाने देता है। और ये जो दो ऊपर स्क्रू दिख रहे हैं, इन स्क्रू को थोड़ा सा अच्छी तरीके से कसते ताकि इसके अंदर पानी नहीं जाए, और अंदर पानी नहीं जाएगा तो ये काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होगी, काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होगी तो आपको फ़ायदा होगा। ये हो गई आपकी लाइट कंप्लीट। ये आपको लाइट कंप्लीट हो गई है, देख लीजिए। अब हमने सप्लाई चालू कर रहा हूँ मैं। अब आप, मैंने सप्लाई चालू कर दी है और एलईडी चालू भी हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका प्रैक्टिकल सक्सेस हो चुका है, यानी दोनों लाइट जल चुकी है। आप देख लीजिए, प्रैक्टिकल आपके सामने है। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय अवश्य देवें। अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।